हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। हम आज आप सबके साथ एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं और उस चैप्टर का नाम है electrostatics. और आज का हमारा लेक्चर है electrostatics का। कैसा लेक्चर है? फर्स्ट लेक्चर। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ, होपफुली आप भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड होंगे क्योंकि हमने फर्स्ट पेपर नियर अबाउट बेटा क्या कर लिया है, कंप्लीट ही कर लिया है। अब हमारा electrostatics का क्वेश्चन है। अब electrostatics चैप्टर के बारे में मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड इसलिए हूं क्योंकि ये वन ऑफ द मेरा फेवरेट चैप्टर्स यहां से शुरू होते हैं, यानी सेकंड पेपर ये मेरा फेवरेट कंसेप्ट है पढ़ाने के लिए भी, और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि पढ़ने के लिए भी इससे ज्यादा अच्छा कंसेप्ट कोई नहीं है दोस्तों, और इससे ज्यादा easy कंसेप्ट भी कोई नहीं है जितना आपको electrostatics लगेगा, करंट इलेक्ट्रिसिटी लगेगा। और आपको एक और गुड न्यूज बता दूं कि इन चैप्टर्स में के सबसे ज्यादा डिडक्शन आपके बोर्ड्स 2021 के लिए हुए हैं, यानी ये चैप्टर्स बहुत ही छोटे-छोटे रह गए हैं। यानी अगर आप पहले दो तीन लेक्चर्स अच्छे से कर लेते हैं या ताकि तब आपको बहुत ही इजीली पूरा चैप्टर क्या हो जाएगा, समझ में आ जाएगा। जैसे electrostatics ही ले लीजिए, आज मैं पूरा इंट्रोडक्शन, यानी बहुत लोगों में से आप में से ग्यारहवीं में इलेवेंथ स्टैंडर्ड का electrostatics आपका मिस हो सकता है, तो मैं क्या करूंगा, इलेवेंथ स्टैंडर्ड का electrostatics आज जो हमें नेसेसरी है, यानी ट्वेल्थ के लिए जो नेसेसरी है वो मैं क्या कर लूंगा, फिर से एक बार रिवाइज कर लूंगा और आपको फिर कल से हम ट्वेल्थ का electrostatics स्टार्ट करेंगे। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि हमारे ट्वेल्थ में पहला ही टॉपिक जो दिया है वो एप्लीकेशन ऑफ Gauss theorem है। अब किसी बंदे को, बंदी को अगर Gauss theorem ही नहीं पता है तो वो एप्लीकेशन कैसे निकालेगा, और गैस Gauss theorem तक जाने के लिए थोड़ा तो इंट्रोडक्शन हमें लेना ही पड़ेगा। तो electrostatics का आज का पूरा लेक्चर बैठ जाइए शांति से, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, हेडफोन डाल लीजिए, वॉल्यूम फुल कर दीजिए और शांति से, मेरी आवाज ज्यादा अच्छी नहीं भी रहे लेकिन कंटेंट बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। तो ये आप यकीन मानिए electrostatics बहुत ही आसान कर दूंगा आपके लिए और आप इजीली इसे क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। तो सबसे पहले कहूंगा सबको good morning, good afternoon, good evening, जब भी आप देख रहे हैं। और शुरू करते हैं हमारा चैप्टर electrostatics. सब तरफ बहुत ही अच्छी बारिश भी गिर रही है और हमें पढ़ाई के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। तो बेटा बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, electrostatics चैप्टर मैं इतना आसान कर दूंगा कि आपको बहुत ही मजा आएगा। तो सबसे पहले क्या है electrostatics? अब electrostatics बना है दो स्ट्रक्चर से, एक है इलेक्ट्रो और एक वर्ड है स्टैटिक। एक वर्ड उसका कौन सा है, स्टैटिक। अब इन दोनों को मिला के electrostatics बनता है। समझ लीजिए इलेक्ट्रो का मतलब है electric charge, इलेक्ट्रो का मतलब क्या है? electric charge है। और स्टैटिक का मतलब क्या है? At the state of rest. Static रह गया ना, रुक गया वो। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक यानी क्या हो सकता है? It is a study of charges at the state of rest. आप चलते चलते ही यहाँ पे क्या कर लीजिए, आज इस टॉपिक से, इस डेफिनेशन से शुरू करना है आपको लिखते हुए, यानी रनिंग नोट्स आपको बनाने हैं कि मैं क्या कर रहा हूं कि सबसे पहले electrostatics का पढ़ाई कैसा है, क्या पढ़ रहे हैं हम, तो हम पढ़ रहे हैं we are studying the charges which are at the state of rest. और उसका क्या पढ़ते हैं हम, तो उसकी intensity भी पढ़ते हैं और उसका potential भी पढ़ते हैं, उसका फोर्स भी पढ़ते हैं। तो ये वर्ड्स है क्या, क्या है intensity, क्या है potential, क्या है फोर्स, तो इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। अब स्टार्ट करते हैं from study of charges which are at the state of rest. तो चलिए दोस्तों, अब मैं पढ़ाता हूं charge को। तो आपको क्या करना है मैं एक बार बता देता हूं। आपको रनिंग नोट्स निकाल लेने हैं, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूं वो hindi में बोल रहा हूं। आपको hindi में, इंग्लिश में, जिस भाषा में लगे उस भाषा में अपने नोटबुक में जल्दी जल्दी लिख लीजिए, क्योंकि मैं जो पढ़ा रहा हूं वो एग्जाम के लिए नहीं, हमारे चैप्टर की अगले तीन से चार चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ में आ रहा है? तो जैसा आपको समझे वैसा लिखते रहिए, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले electrostatics, यानी क्या हो गया बेटा, हम सबसे पहले कंसीडर करेंगे charge. अब charge कैसा हो सकता है? charge हो सकता है हमारे लिए आइदर एक तो क्या होगा पॉजिटिव, और कैसा होगा निगेटिव। पॉजिटिव charge अगर होगा तो हमने उसे कहा है प्रोटॉन, निगेटिव होगा तो क्या होगा इलेक्ट्रॉन। अब न्यूट्रॉन क्या है? न्यूट्रॉन भी charge कह सकते हैं क्या हम? नहीं, क्योंकि उस पे क्या नहीं है, पॉजिटिव भी नहीं है, निगेटिव भी नहीं है, वो कैसा है, न्यूट्रल है। तो हम उसका कंसीडर यहां पे नहीं करेंगे। हम तो पहले, पहले ही कह देता हूं, हम सिर्फ पॉजिटिव और निगेटिव चार्जेस के बारे में यहां पे डिस्कशन करने वाले हैं। अब कंसीडर कर लीजिए, ये हमारा charge हो गया, ये हमारे charge भैया है। कौन से charge है? पॉजिटिवली चार्ज है। अब पॉजिटिव charge का है तो इनमें कुछ एनर्जी होगी, इनमें क्या होगी, ताकत होगी। तो जो ताकत इसकी charge की खुद की है, ताकत ही कहेंगे, उसे कहा जाता है बेटा electric intensity. उसे क्या कहा जाता है, क्या कहा गया है, electric intensity. इस electric intensity यानी क्या, ये charge भाई साहब, ये निकाल ले, ये charge भाई साहब अगर यहां पे निगेटिव charge है तो इसको अट्रैक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन यहां पे निगेटिव charge है तो इसको क्या कर रहे हैं, अट्रैक्ट कर रहे हैं। यानी क्या, इसका जो field है वो यहां तक नहीं है, समझ लीजिए यहां तक है। तो इस charge ने क्या कर लिया, एक उसके आसपास एक एरिया बना लिया। एक हम एरिया बना के देखते हैं कि जिसमें charge है, कि ये समझ लीजिए ग्रीन कलर का एक एरिया है जिसमें इस ऑरेंज कलर के charge की क्या एक्ट हो रही है, पूरी उसकी हुकूमत चल रही है। यानी इसके बाहर अगर निगेटिव charge है तो वो इसको अट्रैक्ट नहीं करेगा, इसके बाहर अगर पॉजिटिव charge है तो वो इसको रिपेल भी नहीं करेगा। ये दोनों जब अंदर आ जाते हैं तो ये इसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। ये इसको क्या, समझ लीजिए अंदर आ गया तो इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो ये जो अंदर का एरिया बन गया तो इसे हमने क्या नाम दे दिया, electric field. कौन सी field है, electric field. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैं बता रहा हूं यहाँ पे कि ये कौन सी field है, electric field. अब इस electric field में इस electric intensity से ये दूसरा अगर निगेटिव charge आ गया तो ये charge इस निगेटिव charge पे क्या अप्लाई करेगा, फोर्स अप्लाई करेगा। और कौन सा फोर्स अप्लाई करेगा, अट्रैक्टिव फोर्स अप्लाई करेगा बेटा। समझ में आ रहा है आपको, कौन सा फोर्स होगा, अट्रैक्टिव। अगर यहां पे पॉजिटिव charge आता तो ये कौन सा फोर्स अप्लाई करता था, निगेटिव charge, यानी रिपल्सिव फोर्स अप्लाई करता था। यानी कुछ फोर्स अप्लाई हो सकता था। यानी जब field में दूसरा charge आता है तब ये दोनों, ये चार्जेस जो सब रेस्ट पे है, कोई घूम नहीं रहा है, ये सब एक दूसरे पे क्या अप्लाई करते हैं, फोर्स अप्लाई करते हैं। और वो फोर्स हमें दिया था पढ़ने के लिए एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कूलम, जिनका नाम क्या था, कूलम, और उसे कहा गया कूलम्स लॉ। और उन्होंने हमें फोर्स की वैल्यू दे दी, कांस्टेंट वैल्यू। अब मैं डायरेक्ट वैल्यू बताऊंगा, that F is equals to one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon क्या होगा, आर स्क्वायर. यानी क्या है, one upon four pi epsilon zero क्या बन गया हमारा, कांस्टेंट बन गया। क्यू वन क्यू टू क्या है, दो चार्जेस है, R square it is the distance between two charges. इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं one upon four pi epsilon zero K Q one Q two upon क्या बन जाएगा हमारा आर स्क्वायर. आ रहा समझ में? ये हो गया हमारा फोर्स, ये भी बहुत काम में आएगा। अब intensity, अब हमने एक intensity की बात भी की थी, intensity की बात की थी ना। intensity यानी क्या, charge, एक charge का फोर्स पकड़ लीजिए, कितने charge का फोर्स, एक charge का फोर्स, और उसकी वैल्यू क्या बनेगी फिर, F is equals to, एक charge का फोर्स है ना वो, तो उसको क्या कहा गया, intensity. तो हम क्या कहेंगे, one upon four pi epsilon zero K Q upon R square. इस charge से दूसरे charge पर जब अप्लाई किया तो intensity का क्या बन गया, फोर्स बन गया। तो हम क्या कहते हैं, F is equal to intensity multiplied by कौन सा charge, सेकंड charge है, यानी intensity is equals to F upon क्या होता है, Q, बराबर। तो intensity is the force per unit charge, यानी एक charge का फोर्स intensity को, यानी electric intensity को क्या कहा जाता है, it is Force per unit charge. बेटा एक एक टर्म हम एक एक घंटा सिखाते हैं, लेकिन हमें कल चैप्टर स्टार्ट करना है, इसलिए क्या होता है, हमें आज क्या करना है, रैपिड रिवाइज करना है कि intensity क्या है और फोर्स क्या है। ये तो बहुत लोगों के पास ग्यारहवीं में हुआ भी होगा, तो हम ट्वेल्थ के लिए इसमें इतना टाइम पास नहीं कर सकते। तो ये दो टर्म होगी हमारे कौन सी, एक होगी electric field, दूसरा हो गया फोर्स और होगी intensity. अब हमें काम करना है कि induction नाम की क्या है, what is induction, what is flux, तो उसके बारे में एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए दो चार्जेस कंसीडर किए, एक है पॉजिटिव charge, एक है निगेटिव charge. तो क्या होता है, पॉजिटिव charge से लाइंस ऑफ फोर्स निकलेंगी, कौन से charge की तरफ जाएँगी, निगेटिव charge की तरफ जाएँगी। ये आगे लाइंस ऑफ फोर्स, यानी हम ये उनकी क्या होगी बेटा, डायरेक्शन होगी। अब ये होगी हमारी, यानी इन्हें कह लिया हमने, क्या कहा, लाइंस ऑफ फोर्स हो गया। अब देखिए अगर इन लाइंस ऑफ फोर्स के बीच में कोई ऑब्जेक्ट आता है तो क्या हो रहा है, इस ऑब्जेक्ट के थ्रू क्या पास हो रही है, लाइंस ऑफ फोर्सेस क्या हो रही है, पास हो रही है। यानी ये लाइंस ऑफ फोर्सेस इस ऑब्जेक्ट पे कुछ फोर्स अप्लाई कर सकती है, कर सकती है कि नहीं, ये बीच में आ गया ना बेटा इसके, तो मेरा हाथ समझ लीजिए आएगा, तो फोर्स अप्लाई कर सकती है। तो उस फोर्स अप्लाई करने की चीज को, उस एप्लीकेशन को, उस दूसरे को प्रभावित करने की एनर्जी को प्रभावित एक दो टर्म से नापा जाता है, one is flux and another is induction. ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। वन क्या होता है, flux, और दूसरा क्या है, induction. ये electric भी हो सकता है, मैग्नेटिक भी हो सकता है। समझ में आ रहा है आपको? ये कैसा हो सकता है, electric भी, और कैसा हो सकता है, मैग्नेटिक भी। तो सबसे पहले Electric Flux किसे कहते हैं, क्या कह रहा हूँ मैं, Electric Flux. Electric Flux कहा जाता है बेटा कि number of electric lines of force passing normally through given area. कुछ भी नहीं समझा इसका, है कि नहीं? लेकिन देखिए अगर मैं इसको जूम करके नीचे ले लूँ, इस एरिया को समझ लीजिए, ये एरिया ऐसा है, हाँ, इसको मैं जूम कर लेता हूँ, ऐसा हमारा एरिया था, और इस एरिया में से एक दो तीन, ये तीन number of lines of force क्या हो रही थी, पास हो रही थी। अब हमें क्या कहना है कि फोर्स कौन सी लाइन अप्लाई करेगी, जो लाइन नॉर्मल है। क्यों? फोर्स वेक्टर प्रोडक्ट है, साइन 90 लगेगा, साइन 91, साइन 0 0। तो आप समझ लीजिए, तो number of electric lines of force passing normally through the given area, इसे क्या कहा गया, Electric Flux, और जिसे इंडिकेट किया जाता है फाई से।
कौन से टर्म से इंडिकेट किया जाता है? फाई से। बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी समझ लीजिए ये नॉर्मल नहीं है, ये दो ऊपर की दो कैसी है? नॉर्मल है। तो ये दोनों क्या अप्लाई कर रही है? फोर्स अप्लाई कर रही है। लेकिन फिर भी हम इस ब्लैक कलर का एरिया निकाल सकते हैं क्या? नहीं है, इट इज एनी शेप। तो फिर इसको भी क्या किया गया, इसको स्क्वायर्स में नहीं तो यूनिट एरियाज में क्या किया गया, तोड़ा गया। और एक यूनिट एरिया से कितना पास होता है, यानी फाई पर यूनिट एरिया। देखिए मैं क्या लिख रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म लिख रहा हूं, फाई पर यूनिट एरिया यानी क्या, electric flux per unit area नाम की एक टर्म तैयार होगी और जिसे कहा गया electric induction. क्या कहा गया? Electric induction. यानी क्या हुआ, flux पर यूनिट एरिया यानी phi upon area is equals to electric induction, इसे कहेंगे हम ई। Electric intensity भी ई थी। अरे intensity और induction अलग चीज है, इसलिए ये दोनों एक साथ नहीं आएगी, इसलिए क्या कर लिया, electric ई कर लिया। कभी-कभी कैसे लिख सकते हैं, E is equals to phi upon क्या लिखेंगे, डीएस। डीएस क्या है बेटा, डीएस कहा जाता है एरिया के टुकड़े को, सरफेस है ना, वो सरफेस होता है ना, तो हम क्या कहेंगे, DS can be referred as area. ये सब हमें इलेवेंथ में पढ़ाया जा चुका है, ऐसा कंसीडर करके ट्वेल्थ का सिलेबस डिजाइन है, इसलिए मैं पटापट आपको बता रहा हूं कि E इज इक्वल्स टू क्या रहेगा। देखिए E इज इक्वल्स टू क्या हो गया, फाई अपॉन क्या हो गया, डीएस। यानी फाई का फॉर्मूला क्या बन गया, E मल्टीप्लाइड बाय क्या, डीएस। यानी ये डीएस का कौन सा एरिया, यूनिट एरिया। अगर टोटल flux निकालनी है तो इसको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, यानी इंटीग्रेशन ऑफ डीएस, यानी क्या मिलेगा, कंप्लीट एरिया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? देखिए अगर एक बार फिर से मैं बता देता हूं, अगर आपके पास कोई टर्म है जिसमें हम लाइंस ऑफ फोर्स पास कर रहे हैं तो उसमें वो क्या होगा, प्रभावित हो जाएगा। आ रहा है समझ में? प्रभावित होना यानी क्या होना, उसके रंग में रंग जाने जैसा है, यानी charge के जैसा ही बिहेव करना, charge के साइड से काम करते रहना, तो इसे कहते हैं इंड्यूस हो रहा है। यानी सलमान खान की कोई मूवी आ रही है और हम सलमान खान के जैसे बिहेव कर रहे हैं, ये हो गया induction. तो ये induction कब अच्छा होता है, जब कौन सा स्ट्रक्चर कहा जाता है, नॉर्मल, पासिंग नॉर्मल, और पूरे एरिया पे अगर गिवन एरिया पे होगा तो उसे क्या कहा गया, flux कहा गया बेटा। और वो यूनिट एरिया पे अगर कैलकुलेट कर लिया, छोटे छोटे एरिया पे, तो उसे क्या कहा गया हमारे पास, electric induction कहा गया। तो phi per unit area is phi per unit area यानी electric flux per unit area क्या कहा जाता है, electric intensity. ये बहुत बहुत ज्यादा टर्म है, क्योंकि यहां से तो उठा के हम क्या लेते हैं, Gauss theorem लेते हैं।
यही से तो उठा के हमने क्या ले लिया, Gauss theorem ले लिया। और Gauss theorem इसके बारे में ही डिस्कस करता है। Gauss theorem पुराने electrostatics के बारे में बात नहीं करता, Gauss theorem बात करता है कि induction कैसा होगा, कौन कैसे किसको कैसे प्रभावित कर सकता है, तो उसके बारे में Gauss theorem ने बात की थी। तो Gauss theorem का स्टेटमेंट लेके तो हमें आज खत्म करना है, लेकिन यहाँ तक तो आपको लेना पड़ेगा। समझ में आ रहा है आपको कि flux क्या है, दूसरे को प्रभावित करने की बात हो रही है यहाँ पे। और यहाँ पे ई जो है, इस ई को, इस ई को हम क्या कहेंगे, electric intensity है। electric induction यानी क्या, electric intensity. इसका फॉर्मूला भी तो हम रख सकते हैं ना, one upon four pi epsilon zero K. हाँ, बहुत लोग ये कह सकते हैं one upon four pi epsilon zero K, ये बहुत बहुत देर से खुले हैं पेन तो थोड़े से ये हो गए। देखिए, तो one upon four pi epsilon zero K ये है क्या बेटा, तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है। फोर, फोर एप्सिलॉन जीरो क्या है, it is permittivity of vacuum. इसके बारे में भी एक से डेढ़ एक से डेढ़ घंटे हम बात कर सकते हैं, लेकिन टाइम अब ज्यादा नहीं है। एप्सिलॉन जीरो क्यों आता है, क्यों वो डिनोमिनेटर में ही है, इस पे एक सेपरेटली बात हो सकती है, लेकिन अभी हमारे पास उतना टाइम नहीं है कि वो वहाँ पे क्यों है। इसलिए अभी आप क्या करेंगे, सब लोग जो बोर्ड्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप फॉर्मूला कंसिडर करेंगे one upon four pi epsilon zero K. अगर Q one Q two upon R square रहा तो ये क्या हो गया, फोर्स हो गया, हो गया। और Q अपॉन आर स्क्वायर रहा तो ये क्या हो गई, intensity हो गई, याद रखिएगा। समझ में आ गया। तो अब मैं Gauss theorem पे डिस्कस करूँगा। Gauss theorem जो ग्यारहवीं में था, जो हो चुका है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसका इंट्रोडक्शन मैं दूँगा। और कल फिर Gauss theorem का एप्लीकेशन, बहुत आसान एप्लीकेशन है, मैं रोज दो खत्म कर, बहुत ही easy एप्लीकेशन होगी। आ गया समझ में? ये जो पूरा लेक्चर है ये आपको समझने के लिए है, इसको दो तीन बार देखिए, मैं क्या क्या कह रहा हूँ, मैं किसका फोर्स कैलकुलेट कर रहा हूँ, किसके लिए कैलकुलेशन कर रहा हूँ, समझ में आ रहा है आपको? तो इसे एक बार समझ लीजिए, पूरा चैप्टर आपका क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। पहले दो तीन स्ट्रक्चर्स में ही बहुत ही छोटा चैप्टर रह गया बेटा, हो गया। तो Gauss theorem के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। ये है Gauss theorem. सबको एक बात बोलता हूँ, ये थ्योरम सब याद कर लेंगे क्योंकि इसके एप्लीकेशन हम कल से पढ़ने वाले हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सब याद करेंगे, कंठस्थ करेंगे, बिल्कुल बिल्कुल टेंशन नहीं चाहिए मुझे। मुझे हर रोज जब लेक्चर आप देखेंगे तब आपको ये याद चाहिए, इसका, इसका फॉर्मूला हमें याद चाहिए क्योंकि हमें इसका बहुत ज्यादा काम होने वाला है दोस्तों। तो देखिए हम क्या कर रहे हैं, मैं इसको समझा के भी बोलता हूँ एक बार डिटेल में। Gauss theorem, Gauss ने कहा था net electric flux through a closed surface is equal to net charge enclosed by the surface divided by epsilon zero. यानी क्या, समझ लीजिए एक क्लोज्ड सरफेस है, एक कैसा सरफेस है? क्लोज्ड। और इस क्लोज्ड सरफेस में induction हुआ है। induction यानी क्या? इसमें charge है, अंदर क्या बैठा है? charge बैठा है। अब इसके थ्रू flux जाएगी, क्योंकि यहां से लाइंस ऑफ फोर्सेस सब तरफ क्या हुए जाएंगे। और इस पूरे सरफेस पे क्या काम करेगी? Electric Flux काम करेगी, यानी क्या काम करेगा? फाई काम करेगा। समझ में आ रहा है आपको? Net electric flux through a closed surface is equal to, is equal to यानी क्या कर लिया मैंने? Is equal to का साइन लगा दिया। आ रहा है? फाई इज इक्वल टू कैसा है? फाई की वैल्यू क्या बना रहा है? Net charge enclosed by the surface. समझ लीजिए बहुत सारे चार्जेस है, यानी Q1 plus Q2 plus Q3 up to कहां? क्यू एन, अंदर की तरफ। नहीं तो यहां पे हमने कितना कंसिडर किया है? एक, तो इसे कह लेते हैं क्यू, एक ही है ना। अगर बहुत सारे होते तो क्या होता था? एडिशन होता था। यहां पे कितना है? Is equals to net charge enclose by the surface divided by pi, क्या हो गया? एप्सिलॉन जीरो। बन गया प्रूफ, बन गया आपका कि फाई इज इक्वल्स टू कितना बना? Q upon epsilon zero. Phi क्या है? Electric flux. Electric flux का गेम बाजू में फिर से एक बार बनाते हैं। कैसा है? फाई इज इक्वल्स टू क्या बना था? Electric flux. इसको अगर electric induction की भाषा में लिखना है, in terms of electric induction, क्योंकि हमें चैप्टर में flux के बारे में नहीं डिस्कस करना होता है बेटा, सिर्फ किसके बारे में डिस्कस करना होता है? Electric induction के बारे में डिस्कशन करना होता है। तो क्या करेंगे? In terms of electric induction क्या बन जाएगा? Electric induction is equals to क्या हो गया? ई हो गया। ई इज इक्वल्स टू क्या बना? फाई अपॉन क्या हो सकता है? डीएस। तो फाई इज इक्वल्स टू क्या बनेगा? Phi is equals to E multiplied by DS. इसको यहां पे डालते हैं, phi is equals to E DS, उसका क्या है? इंटीग्रेशन, क्योंकि डीएस क्या होगा? समझ लीजिए डीएस सिर्फ इस सरफेस का डीएस है, एक सरफेस कंसीडर किया तो इसके लिए क्या लिखेंगे हम? डीएस। टोटल सरफेस के लिए क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन वो भी कैसा? क्लोज्ड लूप, सर्कल निकालना पड़ता है बीच में। ये इंटीग्रेशन हो गया ओवर सरफेस, उसके बीच में सर्कल निकाला, यानी क्या होगा? Closed surface. आ रहा है समझ में? बहुत चीजें नई नई समझ में आ रही है, लेकिन बहुत आसानी से बता रहा हूं मैं। क्या हो रहा है कि यहां पे हम क्या लिख सकते हैं, यहां पे इस टर्म के फाई के लिए क्या लिखेंगे? Integration over closed surface E dot DS is equals to क्या बन गया हमारा? क्यू अपॉन क्या हो गया? एप्सिलॉन जीरो। बेटा प्रोडक्ट डॉट लिखा है, कौन सा प्रोडक्ट है? डॉट। डॉट प्रोडक्ट यानी कौन सा थीटा? कॉस थीटा। आ रहा है? यानी इसको हम और भी कैसे लिख सकते हैं? Line integral of E DS cos theta is equals to Q upon epsilon zero.
आ रहा है समझ में? बहुत ही शांति से आपको समझ में आ रहा है, मेरे को मुझे बहुत विश्वास है आप पे कि E D S cos theta is equals to क्या, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। हमें स्टैंडर्ड फॉर्मेट अगर इसका चाहिए तो वो फॉर्मेट क्या बनता है, integration of E D S cos theta epsilon zero is equals to क्या बनता है, क्यू। ये जो सब फॉर्मेट लिखे हैं, ये सब फॉर्मेट किसके हैं, Gauss theorem की है। आपको समझ ली, ये थ्योरम का स्टेटमेंट और ये हम यूज करने वाले हैं। आप सिर्फ Gauss theorem कर लीजिए, मैं आपको लिख के देता हूं कि electrostatics गलत नहीं होगा। आपको बस ये याद रखना है, ये कंफर्म, ये, ये मेरा वर्ड है कि electrostatics अगर Gauss theorem आपका परफेक्ट है तो एक मार्क भी electrostatics का नहीं जाएगा। It is up to me. क्योंकि देखिए इसके सिवाय कुछ भी नहीं है electrostatics में। हमारा जो चैप्टर बचा क्या बताया मैंने कि net field through a closed conduct closed surface, यानी देखिए क्या होता, क्या हो सकता था। ये हमारा अंदर के लिए एक charge पकड़ लिया हमने, इसके बाहर एक सरफेस कंसीडर कर लिया, कर लिया बेटा। अब देखिए शांति से, अब इस सरफेस पे क्या हो रहा था, सब तरफ मैग्नेटिक flux एक्ट हो रही थी। हमने एक छोटा सरफेस कंसीडर कर लिया और कंसीडर किया इस छोटे सरफेस का नाम क्या है, डीएस। अब ये जो पूरा लाल कलर का सरफेस है वो ऐसे बहुत सारे डीएस के, डीएस से बना है, बना है डीएस से। तो हमने क्या किया, हमने छोटा सा इस पे कितना induction हो रहा है उसके बारे में डिस्कशन किया, यानी इतना ही एरिया हमने कंसीडरेशन में लिया, इतना ही एरिया है, हमने बाकी एरिया कंसीडरेशन में ही नहीं लिया। और उसके हिसाब, इस पे जितने एक्ट हो रहे हैं उसके हिसाब से एक फॉर्मूला बनाया that electric flux through closed surface is equal to net charge enclosed by the surface divided by epsilon zero. ये मैथमेटिकल स्टेटमेंट है, इसको आपको याद करना पड़ेगा। ये अगर याद हो गया तो चैप्टर ही खत्म हो जाता। तो फाई इज इक्वल टू क्या बन जाता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो। इस पे क्वेश्चन नहीं आएगा हमारे एग्जाम में, समझ लीजिए। ये हमें पढ़ने के लिए मैं आपको बता रहा हूं, आपको intensity में फर्क समझ रहा होगा कि मैं रोज इतना intensity से बात नहीं करता हूं। समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है। फाई इज इक्वल्स टू क्या बना, Q upon epsilon zero. Phi, phi is electric flux, electric flux through given area. लेकिन अब हमारे पास गिवन एरिया नहीं है, इसलिए हमने, हमारे पास पूरा एरिया तो इतना है ना, तो इसलिए हमने क्या किया, उसको लाने के लिए flux को कन्वर्ट किया कहां पे, induction में। और वो कैसा, flux is equals to integration of E D S, E electric induction. ये सर्कल क्यों निकाला बीच में, ये इंडिकेट करता है लूप, नहीं तो क्लोज्ड सरफेस।
लूप नहीं तो, लूप नहीं तो कौन सा सरफेस? क्लोज्ड सरफेस। आ रहा है समझ में? तो हमने उसे लिख लिया phi is equals to Q upon epsilon zero. Epsilon zero को हम एप्सिलॉन जीरो के भी लिख सकते हैं, बिल्कुल नहीं घबराना है, के डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट है, हो गया। तो यहाँ पे हमने मीडियम वैक्यूम कंसीडर किया है, के की वैल्यू कितना है, वन है। तो हमारा बना फाई इज इक्वल्स टू क्या, Q upon epsilon zero. Phi के बदले क्या लिखेंगे, E dot D S, E dot D S, integration of E dot D S, और डॉट प्रोडक्ट है इसलिए क्या लिया, कॉस थीटा। आ रहा है। एक अरेबियन नाइट्स देखा है, अलिफ लैला देखा है किसी ने? अरेबियन नाइट्स पढ़ा है? जैसे एक स्टोरी में से दूसरी स्टोरी निकलती है, जैसे समझ में नहीं आता कि एक खत्म कहाँ हो रहा है, दूसरा कहाँ शुरू हो रहा है, जैसे आराम से सब कुछ बदलते बजने लगता है। जैसे कोई ऑर्केस्ट्रा है बहुत ही अच्छा सा कि कौन कहाँ पे बढ़ता है कौन कहाँ पे कम होता है समझ नहीं आता, वैसा electrostatics है। पूरा सेकंड पेपर ही ऐसा है दोस्तों, बहुत ही आसान चैप्टर रहता है, बहुत ही आसान पेपर होता है, बहुत फेवरेट पेपर है मेरा कि ई डॉट डी एस है तो E dot D S dot product से क्या बना दिया, कॉस बन गया। इस्प्लॉन को, इस्प्लॉन जीरो को यहाँ पे ले लिया तो क्या बन गया, E dot D S cos theta. मेरा कल का पूरा एक्सप्रेशन है, आपने हमने आधा खत्म कर लिया कि E dot D S dot cos theta into epsilon zero is equals to Q. कहां से उठा लिया, Gauss theorem से उठा लिया। आ गया समझ में? इतने शांति से आपने सबने अगर सुना होगा तो hindi में आपको सब कुछ समझ में भी आया होगा और आपने अपने नोटबुक में कुछ ना कुछ एक चीज बनाई होगी। तो एक काम करते हैं, एक बार सब चीजें समअप करके दो मिनट बात करते हैं इस पे। आ रहा है, ये यहीं पे रखूंगा, ये नहीं पूछूंगा, पर बस यहां पे बनाऊंगा। देखिए मैं क्या करता हूं, ये सबका एक निचोड़ हम यहां पे लिखने की कोशिश करेंगे कि क्या बना है। ये charge है, क्या है, charge. इस charge के आसपास इसकी खुद की एक क्या है, field है। इस field में अगर दूसरा कोई आए तो उस पे ये क्या अप्लाई करता है, फोर्स अप्लाई करता है। ये पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, उसके बारे में नहीं है। इसके field में दूसरा अगर charge आए तो ये क्या अप्लाई कर सकता है, फोर्स अप्लाई कर सकता है। और उस फोर्स की वैल्यू होती है F is equals to one upon four pi epsilon zero K Q one Q two upon R square. ये कितने लोगों का फोर्स है, दो। सिर्फ charge का अकेले का फोर्स कैसे निकलेगा, intensity से निकलेगा, उसे निकाला जाता है एफ अपॉन क्यू से। ये बेसिक electrostatics हो गया। अब electrostatics बढ़ता है आगे, जहां पे वो उसके दोस्त charge को भी बुलाता है। ये हो गया पॉजिटिव charge, ये हो गया निगेटिव charge. अब हमने पहले डिस्कस क्या किया, ये दोनों एक दूसरे पे फोर्स एक्ट करेंगे, एक की intensity इतनी होगी, दूसरे की intensity इतनी होगी, ये सब ठीक है, सब बातें ठीक है। तो ये फोर्स अप्लाई करने की लाइंस भी बन गई, इन्हें कहा गया लाइंस ऑफ फोर्स। हमारा कहना है कि अब इस लाइन ऑफ फोर्स में अगर दूसरा कोई आ जाए, इन दोनों के बीच में नहीं, यहां पे कोई अगर आ जाए तो वो तो इस फोर्स और intensity से परे है, है ना, इन दोनों के स्ट्रक्चर में वो नहीं बैठता है। तो वो अगर इससे परे है तो उसको पढ़ने के लिए इस काले डॉट पे ये जो बाहर का आया है इस पे क्या हो रहा है, तो उस पे हो रहा है induction, उस पे प्रभाव पड़ रहा है, वो प्रभावित हो रहा है। समझ में आ रहा है आपको? वो प्रभावित हो रहा है और प्रभावित होने के लिए वो दो टर्म इस्तेमाल करता है, एक है flux, दूसरी है induction. अब पूरे शरीर पे कितना प्रभाव आया है इसके, उसे कहा जाता है flux, और इसमें कौन सा एरिया होता है, गिवन एरिया। आ रहा है आपको समझ में? कौन सा एरिया, गिवन एरिया। और यूनिट एरिया पे कितना प्रभाव है, यानी intensity के हिसाब से प्रभाव कहां पे, डीएस पे, उसे निकाला जाता है फाई से। आ गया। अब ये बन गया हमारा induction. हम यूनिट पे भी बात करेंगे लेकिन कल बात करेंगे। Induction बन गया। अब इस induction में वैसा ही स्ट्रक्चर, ये दोनों, ये हो गया flux, ये हो गया induction, और इनको उठा के गॉस ने क्या कर दिया, सबके लिए एक लॉ बनाया कि net electric flux through a closed surface it is given by net charge, जितना charge होगा उसको कितना से डिवाइड कर लेना, एप्सिलॉन जीरो से डिवाइड कर लेना, क्या मिल जाएगी, net flux मिल जाएगी। तो flux दे दी, लेकिन हमें flux चाहिए नहीं ना बेटा, हमें तो flux नहीं चाहिए, क्योंकि flux निकलेगी नहीं, क्योंकि flux का एरिया कैसा है, गिवन एरिया है। अब गिवन एरिया का हम क्या करेंगे जब हमें एरिया ही पता नहीं है, क्योंकि हम एरिया कैसा है, स्टैंडर्ड सरफेस का एरिया निकाल सकते, इसका नहीं निकाल सकते। अगर ये प्रॉब्लम है, अगर ये मेजर प्रॉब्लम हमारे बीच में है, तो क्या होगा, तो हम क्या करेंगे, तो फाई को हम कहाँ कहाँ लिखेंगे, intensity के, हम फाई को intensity यानी induction की लैंग्वेज में लिखने की कोशिश करेंगे। अब फाई यानी flux को induction की लैंग्वेज में लिखा ई इंटू डी एस, यहां पे लिखा, देखिए यहां पे लिखा, लिखा, लेकिन डीएस कैसा है, छोटा एरिया है, हमारा एरिया तो बड़ा है, तो इसको क्या कर लिया, इंटीग्रेट कर लिया। और सरफेस कैसा है, क्लोज्ड है, तो उसे क्लोज्ड सरफेस में ले लिया। तो हमारा एक स्ट्रक्चर बन गया, phi is equals to integral of closed surface E dot DS, E dot DS. अब ये कौन सा प्रोडक्ट बना, डॉट, यानी कौन सा थीटा, कॉस थीटा बन गया, कॉस थीटा। तो ये कॉस थीटा बना, इसलिए हमने क्या लिया, E D S cos theta. समझ में आ गया बेटा? फिर से देखिए लेक्चर पूरा बहुत ही आसानी से समझाया मैंने कि क्या करना है। तो कल इसके आगे गाड़ी बढ़ाएंगे, हैं, कल से सवेरे लेक्चर लेंगे हम, ताकि आज हम उसको पूरा कर सकें। नहीं तो कल का एक लेक्चर भी हम क्या करेंगे, ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे से लेना स्टार्ट करेंगे। तो समझ में आ रहा है आपको? चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सबको बताइए electrostatics शुरू हो चुका है। electrostatics आसान चैप्टर है, electrostatics में फोकस करना है, सबको बताइए। और बेटा पढ़ते रहिए और मुझे होमवर्क भेजते रहिए। Thank you very much.